Paushtik Pakwan को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। हेलो फ्रेंड्स, Paushtik Pakwan किचन में आपका स्वागत है। आज हम गर्मियों में बनाए जाने वाले टिंडे बनाएंगे फ्रेंड्स, और वो भी बिल्कुल एक नए तरीके से बनाएंगे। जो लोग नहीं खाते हैं वो भी टिंडे खाने लगेंगे और बड़े शौक से खाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो टिंडे लिए हैं, इनको अच्छे से वॉश करके छील के कट कर लेती हूँ। साथ में टमाटर, हरी मिर्च और प्याज को भी कट कर लेती हूँ। सब्जियों को मैंने कट कर लिया है फ्रेंड्स, और पैन में एक बड़ी चम्मच ऑयल डाल दिया है। ऑयल गर्म हो चुका है तो हाफ टी स्पून यहाँ पर मैंने इसमें जीरा ऐड कर दिया है। अगर आप चाहें तो इस समय पर साबुत मसाले भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि काली मिर्च, लौंग, तेज़पत्ता, इलायची। चार हरी मिर्च मैंने यहाँ पर कट करके ऐड करी है फ्रेंड्स। आप मिर्च अपने अकॉर्डिंग लीजिए, अगर आप कम खाते हैं तो आप कम डालिए। दो बड़े प्याज लिए हैं यहाँ पर मैंने, उनको भी मैंने यहाँ पर कट करके इसमें ऐड कर दिया है। और आप अगर अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें पसंद करते हैं फ्रेंड्स टिंडे में, तो आप इस समय पर टिंडे में पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए किचन की खिड़की से आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने चिड़िया के लिए पानी भर के रखा है। अभी काफ़ी गर्मी पड़ रही है तो आप लोग भी पक्षियों के लिए पानी भर के रखिए। प्याज को मैं अच्छे से भून लेती हूँ। ये काफ़ी सिंपल तरीके से मैं आपको बना के बताऊंगी फ्रेंड्स, लेकिन ये काफ़ी टेस्टी बनते हैं। जो लोग टिंडे नहीं खाते हैं वो भी खाने लगते हैं। मेरे बच्चे और मेरे हस्बैंड इसी तरीके से जब मैं टिंडे बना के खिलाती हूँ तो बड़े शौक से खाते हैं। वैसे टिंडे कई प्रकार से बनाए जाते हैं। यहाँ पर मैंने वन फोर टेबल स्पून हल्दी ऐड कर दी है, एक टेबल स्पून पिसी मिर्च और साथ में एक टेबल स्पून पिसा धनिया ऐड कर दिया है। और जो किचन में से सनलाइट का फ्लैश आ रहा है फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छा लगता है। मसालों को मैं अच्छे से भून लेती हूँ। मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया है और थोड़ा सा इसमें पानी मैं ऐड कर देती हूँ ताकि मसाले जले नहीं। टिंडे काफ़ी हेल्दी रहते हैं फ्रेंड्स, और गर्मियों में आते ही हैं टिंडे, तो आप लोग बना के खाइए और इस तरह से बना के खाइए तो सब बड़े चाव से खाएंगे। इसको बच्चे भी खाने लगते हैं जब आप इस तरीके से बना के खिलाएंगे, जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ। और यहाँ पर मैंने तीन टमाटर कट करके इसमें ऐड कर दिए हैं। अगर आप दही वाले टिंडे पसंद करते हैं फ्रेंड्स तो आप फिर टमाटर ऐड मत करिए, लास्ट में आप इसमें दही ऐड करिए। एक टेबल स्पून यहाँ पर मैंने नमक ऐड कर दिया है। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। टमाटर और नमक को मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। ये टिंडे काफ़ी टेस्टी बनते हैं फ्रेंड्स। लास्ट में इसमें एक मैं चीज़ इसमें मिलाऊंगी जिससे कि इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। टमाटर को सॉफ्ट होने के लिए हम ढक के पका लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर से मैं आपको दिखा रही हूँ, किचन में से आपको दिख रहा होगा कौवा आया है और वो पानी पिएगा इसमें से। कौवे के लिए एक मैं छोटी सी रोटी बना के रखती हूँ फ्रेंड्स, तो ये कौवा हमेशा आता है और वो रोटी खाता है। मैं आपको दिखाऊंगी अभी।
किचन में से आपको साफ़ नहीं दिख पा रहा होगा तो मैं आपको किचन से बाहर आके दिखाती हूँ। ये देखिए किचन से मैं आपको बाहर ले आई हूँ। आप देख रहे होंगे कौवे बैठे हुए हैं फ्रेंड्स। रोटी मैं बना के रख चुकी हूँ, अभी आएंगे महाशय जी और खाएंगे। मैं यहाँ पे बाजरा भी डाल के रखती हूँ फ्रेंड्स, और चावल की जो चूरी आती है जिसको कि कणकी भी बोलते हैं वो भी डाल के रखती हूँ। और कौवे के लिए रोटी बना के रखती हूँ ताकि सभी पक्षी आकर दाना पानी यहाँ पर खाएं। ये देखिए कौवा नीचे आ चुका है। छोटा सा मैं आप लोगों को मैसेज देना चाह रही हूँ कि इतनी गर्मी में आप पक्षियों के लिए दाना पानी की व्यवस्था करके रखें। तो रोटी मैंने यहाँ बना के रख दी है। ये देखिए कौवा भी आ चुका है। अब ये रोटी उठाएगा और पानी में डाल देगा। ये देखिए कौवे जब भी हम उनके लिए कुछ खाने को रखते हैं तो पहले वो पानी में गीला करते हैं और फिर खाते हैं। तो इनने भी यहाँ पे रोटी डाल दी है और गीला करके खाएंगे। तो आप भी फ्रेंड्स पक्षियों के लिए इस तरह से दाना पानी की व्यवस्था करके रखिए। फिर से हम किचन की तरफ चलते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स किचन में मैं आ चुकी हूँ और अब मैं चेक कर लेती हूँ टमाटर सॉफ्ट हुए कि नहीं। तो ये देखिए टमाटर भी पक चुके हैं। ये टिंडे फ्रेंड्स काफ़ी सिंपल तरीके से मैं बता रही हूँ, लेकिन खाने में काफ़ी टेस्टी लगते हैं। आप ये बनाकर ज़रूर देखिए। मेरे हस्बैंड और मेरे बच्चे तो हमेशा मुझे बोलते हैं इस तरह से आप टिंडे बना के खिलाएं। और आज ये रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर नहीं कर रही थी, लेकिन बच्चों ने बोला कि ये टिंडे हमको जब इतने पसंद हैं तो आप बना के बताइए। टिंडे भी यहाँ पर मैं ऐड कर चुकी हूँ फ्रेंड्स, कट करके रखे थे मैंने। कई बार हम बहुत सिंपल खाना बनाते हैं लेकिन वो स्वाद में काफ़ी अच्छा बनता है। तो बस ये भी काफ़ी सिंपल और काफ़ी टेस्टी सब्ज़ी है। टिंडे यहाँ पर मैंने ऐड कर दी और थोड़ा सा यहाँ पर मैंने पानी ऐड किया, इसको मैं ढक के पका लेती हूँ। आठ से दस मिनट में हमारे टिंडे पक के रेडी हो जाएंगे। टिंडे काफ़ी हेल्दी होते हैं फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर बना के खाइए। टिंडे अभी पके नहीं हैं फ्रेंड्स, तो मैं इनको फिर से ढक के पकाऊंगी। थोड़े से अभी कच्चे हैं तो मैं फिर से इनको ढक देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स टिंडे रेडी हो चुके हैं, मैंने इनको फिर से चेक कर लिया है। काफ़ी जल्दी बन जाते हैं। अब ये जो मैं आपको इसका जो टेस्ट का सीक्रेट बता रही हूँ फ्रेंड्स, मलाई। लास्ट में मैं इसमें यहाँ पर मलाई ऐड कर रही हूँ। तीन टेबल स्पून यहाँ पर मैंने मलाई ली थी। मलाई से टिंडे का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है फ्रेंड्स, एक बार आप इसको डाल के देखिए, बिल्कुल टिंडे का टेस्ट अलग हो जाता है। जो क्रीमी इसमें टेक्सचर आता है उससे टिंडे काफ़ी टेस्टी होते हैं, काफ़ी टेस्टी बनते हैं इससे ये। तो आप ज़रूर डाल के एक बार ये बना के देखिए। और अगर आप दही वाले बना रहे हैं तो साथ में आप इसमें दही भी ऐड करिए। तो मलाई भी इसमें यहाँ पर मैंने ऐड कर दी है। एक टेबल स्पून यहाँ पर मैं पिसा हुआ गरम मसाला ले रही हूँ, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और कट किया हुआ हरा धनिया। तो ये हमारे मलाई वाले टिंडे फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं फ्रेंड्स। आप भी इस तरह से ज़रूर बनाइए।
जो लोग नहीं खाते हैं वो भी मांग मांग के खाएंगे ये टिंडे। तो फ्रेंड्स, ये टिंडे बिल्कुल रेडी हैं। आप इसको फुलके के साथ ले सकते हैं, पराठे के साथ, सभी के साथ ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से बनाइए और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thanks friends.